दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आज हम लोग प्रश्नावली 7.1 के प्रश्न संख्या 6 को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये video अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली video का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए video शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 6 है, निम्नलिखित बिंदुओं द्वारा बनने वाले चतुर्भुज का प्रकार यदि कोई है तो बताइए तथा अपने उत्तर के लिए कारण भी दीजिए। हमारे पास चतुर्भुज का चारों निर्देशांक दिया हुआ है और हमें ये बताना है कि इस चारों निर्देशांक से किस प्रकार का चतुर्भुज बनेगा। ठीक है, तो सबसे पहले इसको ए मान लेंगे, इसको बी मान लेंगे, इसको सी मानेंगे और इसको डी मानेंगे। ठीक है, तो लिखेंगे हल, माना कि ए क्या है माइनस एक कॉमा माइनस दो, बी एक कॉमा शून्य, सी क्या है माइनस एक कॉमा दो और डी का मान है माइनस तीन कॉमा शून्य। ठीक है, तो हमें क्या करना है, दूरी सूत्र का प्रयोग करना है। तो लिखेंगे दूरी सूत्र से, किसका दूरी, ए से बी का दूरी। तो लिखेंगे ए बी बराबर under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। देखिए हमें क्या करना है, ए बी में चल रहे हैं ना, तो यहाँ x one x two y one y two, तो एक्स टू में से एक्स वन को घटाना है। ठीक है, तो एक्स टू का मान क्या है एक, घटाना है माइनस का एक और इसका स्क्वायर करना है, प्लस है तो प्लस देंगे। वाई टू, वाई टू का मान क्या है शून्य और घटाना है माइनस का दो, फिर इसका स्क्वायर करेंगे। देखिए एक और बाहर माइनस है तो अंदर का चिन्ह चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्लस का एक हो जाएगा, इसका स्क्वायर प्लस बाहर माइनस है तो अंदर का चिन्ह चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्लस का दो, इसका स्क्वायर करना है तो ये हो जाएगा एक और एक दो का स्क्वायर और इधर क्या हो जाएगा दो दूना चार। ठीक है, फिर इसके बाद दो दूना चार प्लस चार क्या हो जाएगा अंडर रूट आठ, और इसका अगर हम रूट के बाहर करते हैं तो क्या होगा दो अंडर रूट दो। कैसे होता है ये समझ लीजिए। देखिए दो से लगाएंगे क्या हो जाएगा दो चौके आठ, दो से लगाएंगे क्या हो जाएगा दो दूना चार, तो अंडर रूट आठ बराबर क्या हो जाएगा दो गुने दो गुने दो। ठीक है, दो बार दो है इसलिए क्या करेंगे एक बार लिखेंगे और जो बच जाएगा उसको अंडर रूट कर देंगे। ठीक है, तो क्या आ गया दो अंडर रूट दो आ गया। ठीक, हमने क्या किया ए से बी की दूरी निकाल लिया, अब हमें निकालना है बी से सी की दूरी, बी से सी की दूरी निकालना है। ठीक है, तब देखिए ए क्या हो जाएगा एक्स वन और ए हो जाएगा एक्स टू, ए हो जाएगा वाई वन और ए हो जाएगा वाई टू। तो एक्स टू में से एक्स वन को घटाना है, यानी कि माइनस एक में से घटाना है माइनस एक, ठीक है, इसका स्क्वायर प्लस है तो प्लस देंगे। इसके बाद क्या करना है, दो में से घटाना है शून्य को, तो दो माइनस शून्य इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए माइनस एक और माइनस से क्या हो जाएगा, माइनस का दो इसका स्क्वायर प्लस दो में से शून्य जाएगा तो क्या बचेगा, दो इसका स्क्वायर। तो माइनस का दो का स्क्वायर करना है, यानी कि माइनस का दो गुने माइनस का दो, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस दो दूना चार, ठीक है, क्या आया, प्लस का चार, और अगर दो का स्क्वायर करते हैं तो क्या होता है, दो दूना चार, ठीक, तो ये क्या आ जाएगा अंडर रूट आठ, और इसको अगर हम रूट के बाहर करते हैं तो क्या होता है, दो अंडर रूट दो, ठीक। तो हमने क्या निकाल लिया, ए बी निकाल लिया, बी सी निकाल लिया, अब हमें निकालना है सी डी, क्या निकालना है, सी डी निकालना है। तो क्या करेंगे, सी और डी में जाएंगे, ठीक, और ए हो जाएगा एक्स वन, ए हो जाएगा एक्स टू, ए हो जाएगा वाई वन और ए हो जाएगा वाई टू, ठीक है। तो एक्स टू में से एक्स वन को घटाएंगे, यानी कि माइनस तीन में से माइनस एक को घटाएंगे और शून्य में से दो को घटाएंगे, ठीक है। तो लिखेंगे सी डी बराबर अंडर रूट एक्स टू क्या है, माइनस का तीन घटाना है माइनस के एक को और इसका स्क्वायर करना है, प्लस शून्य में से घटाना है दो को, क्या हो जाएगा, माइनस का तीन और बाहर माइनस है तो अंदर का चिन्ह चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस एक है तो क्या हो जाएगा, प्लस का एक और इसका स्क्वायर हो जाएगा, प्लस देखिए शून्य में से अगर हम दो को घटाते हैं तो क्या आएगा, माइनस का दो इसका स्क्वायर, क्या बचेगा, माइनस का दो इसका स्क्वायर करेंगे, प्लस माइनस का दो का स्क्वायर। देखिए अभी हमने माइनस दो का स्क्वायर किया था, क्या आया था, प्लस का चार, क्या आया था, प्लस का चार, और इधर भी हो जाएगा प्लस का चार, फाइनली हो जाएगा प्लस का अंडर रूट आठ। अगर हम इसे रूट के बाहर करते हैं तो क्या आएगा, दो अंडर रूट दो, ठीक। तो हमने क्या निकाल लिया, अब तीन दूरी निकाल लिया, ठीक है। अब हमें निकालना है डी ए, क्या निकालना है, डी ए निकालना है, ठीक है। तो ए हो जाएगा एक्स वन, ए हो जाएगा एक्स टू, ए हो जाएगा वाई वन और ए हो जाएगा वाई टू, ठीक है। तो हमें क्या करना है, माइनस तीन में से माइनस एक को घटाना है और शून्य में से माइनस दो को घटाना है, ओके। तो डी ए क्या हो जाएगा, माइनस तीन में से घटाना है माइनस एक को, फिर इसका स्क्वायर करना है, ठीक है, प्लस वाई टू का मान शून्य है, घटाना है माइनस का दो, तो क्या होगा, बाहर माइनस है माइनस तीन, ठीक, और बाहर माइनस है तो अंदर का चिन्ह चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस का एक, इसका स्क्वायर करना है, प्लस बाहर माइनस है तो अंदर का चिन्ह चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस का दो और इसका स्क्वायर करना है, तो क्या हो जाएगा, माइनस का दो का स्क्वायर और प्लस का प्लस का दो का स्क्वायर, ठीक। तो दो दूना क्या हो जाएगा, चार, और इधर भी हो जाएगा दो दूना चार, यानी कि फाइनली हो जाएगा अंडर रूट आठ, और इसका इसको रूट के बाहर करते हैं तो ए हो जाएगा दो अंडर रूट दो, ठीक। आप देख सकते हैं ए बी का मान क्या आया तो दो अंडर रूट दो, ठीक। बी सी का मान क्या आया तो दो अंडर रूट दो, सी डी का मान आया दो अंडर रूट दो और डी ए का मान आया दो अंडर रूट दो। इससे ये साफ साफ हो जाता है कि ये जो चतुर्भुज है यह क्या है, एक वर्ग है। लेकिन अभी भी क्लियर नहीं हुआ है। चतुर्भुज जो होता है, देखिए आप इसको समझ सकते हैं, दो चतुर्भुज ऐसा होता है जिसका चारों भुजा बराबर होता है। किसका किसका होता है, देखिए एक वर्ग का होता है जिसका चारों भुजा क्या होता है, बराबर होता है। जैसे कि ये वर्ग हो गया, इसका भी चारों भुजा क्या होता है, आपस में बराबर बराबर होता है, ठीक है। मान लीजिए कि ए है, बी है, सी है और डी है, ठीक है। तो ए से बी की दूरी जितना रहेगा उतना ही बी से सी की दूरी होना चाहिए, और सी से डी की दूरी भी उतना ही होना चाहिए, और डी से ए या ए से डी की दूरी भी उतना ही होना चाहिए, यानी चारों भुजा बराबर होना चाहिए, ठीक। लेकिन अभी भी क्लियर नहीं होता है। एक और चतुर्भुज होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, समचतुर्भुज बोलते हैं। जैसे कि वो समचतुर्भुज ऐसा होता है, इसका भी चारों भुजा क्या होता है, बराबर बराबर होता है, ठीक है। तब क्लियर कैसे होगा कि वर्ग है या समचतुर्भुज है? तब हमें क्या करना होगा, इसका विकर्ण निकालना होगा। यानी कि विकर्ण क्या होता है, ए से सी की दूरी और बी से डी की दूरी या डी से बी की दूरी, ठीक। यहाँ भी ए बी सी और डी, ठीक है। तो वर्ग में दोनों विकर्ण बराबर होता है और समचतुर्भुज का विकर्ण आप देख सकते हैं, देखिए ये छोटा विकर्ण है और ये बड़ा विकर्ण है, है ना। तो जब बड़ा विकर्ण और छोटा विकर्ण हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, अगर अलग अलग तरह का विकर्ण निकलेगा इसका मतलब है कि समचतुर्भुज है, और अगर विकर्ण भी बराबर बराबर हो जाता है तब हम लोग समझेंगे कि ये जो निर्देशांक दिया हुआ था यह वर्ग का निर्देशांक दिया हुआ था। ओके, तो आइए हम लोग क्या करते हैं, ए से सी की दूरी और बी से डी की दूरी निकाल कर चेक कर लेते हैं। तो क्या निकालना है, ए से सी की दूरी। तो अंडर रूट देखिए ए से सी की दूरी निकालना है तो X one X two Y one Y two, तो एक्स टू में से एक्स वन को घटाना है, यानी कि माइनस एक में से घटाना है माइनस एक को, स्क्वायर करेंगे, प्लस है तो प्लस देंगे, ठीक है। अब वाई टू में से वाई वन को घटाना है तो दो में से घटाएंगे माइनस के दो को, ठीक है, और इसका स्क्वायर करेंगे तो माइनस का एक और बाहर माइनस है तो अंदर का चिन्ह क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। क्या है, माइनस एक है तो ये हो जाएगा प्लस का एक, इसका वर्ग करना है, प्लस दो और बाहर माइनस है तो अंदर का चिन्ह चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस का दो और इसका वर्ग करना है। देखिए अगर माइनस का एक और प्लस का एक इसका काम करते हैं तो क्या बचता है, शून्य बचता है, यानी कि शून्य का स्क्वायर प्लस दो दो चार का स्क्वायर, तो शून्य का स्क्वायर क्या होगा, शून्य ही होगा, प्लस चार चौके सोलह। अगर हम सोलह में शून्य को जोड़ते हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्या आ जाएगा, सोलह आ जाएगा। और इसको अगर हम रूट के बाहर करते हैं तो क्या होगा, चार, क्या होगा, चार होगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, बी डी निकालना है। क्या निकालना है, बी डी निकालना है। तो देखिए बी डी में चलेंगे, देखिए बी से डी में चलेंगे तो X one X two Y one Y two, ठीक है। तो एक्स टू में से एक्स वन को घटाएंगे, यानी कि माइनस तीन में से घटाना है एक को, इसका वर्ग करेंगे, प्लस शून्य में से शून्य को घटाएंगे और इसका वर्ग करेंगे, तो क्या हो जाएगा, माइनस तीन और माइनस एक क्या हो जाएगा, माइनस का चार और इसका वर्ग करेंगे प्लस शून्य का वर्ग करेंगे, तो चार चौके क्या हो जाएगा, सोलह, क्या हो जाएगा, सोलह। यानी कि अगर हम माइनस चार में गुना करते हैं माइनस चार से तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस चार चौके सोलह, क्या होगा, प्लस का सोलह, और शून्य का वर्ग करते हैं तो क्या होगा, शून्य ही होगा, जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट सोलह, और इसको अगर हम रूट के बाहर करते हैं तो क्या आता है, चार आता है। आप यहाँ पे अब देख सकते हैं कि दोनों विकर्ण बराबर बराबर हो गया, यानी कि ए सी चार बी डी चार, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो हमारे पास जो निर्देशांक दिया हुआ था वह एक वर्ग का निर्देशांक दिया हुआ था, तो हम लोग लिख सकते हैं चूँकि ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए और विकर्ण कौन कौन है, ए सी और बी डी, ए सी बराबर बी डी, ठीक है। इसलिए बिंदुओं माइनस एक कॉमा माइनस दो, एक कॉमा शून्य, माइनस एक कॉमा दो और माइनस तीन कॉमा शून्य से बना चतुर्भुज क्या है, वर्ग है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपके वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्लेलिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।